ओडिशा के बालासोर जिले में बहनागा रेलवे स्टेशन के पास कोरोमंडल एक्सप्रेस ट्रेन दुर्घटनाग्रस्त हो गई है। इसमें अब तक कम से कम 233 लोगों की मृत्यु हो चुकी है। वहीं सैकड़ों लोग इस दुर्घटना में घायल हुए हैं। बता दें कि एक दो आठ चार एक शालीमार चेन्नई कोरोमंडल एक्सप्रेस के कई डिब्बे बहनागा स्टेशन के पास एक पटरी से उतर गए और दूसरी लाइन पर जा गिरे। रेलवे प्रवक्ता अमिताभ शर्मा ने बताया कि शाम करीब सात बजे शालीमार चेन्नई कोरोमंडल एक्सप्रेस के 10-12 डिब्बे बालेश्वर के पास पटरी से उतर गए और दूसरे ट्रैक पर जा गिरे। कुछ समय बाद यशवंतपुर से हावड़ा जाने वाली एक और ट्रेन उस पटरी पर पड़े डब्बों से टकरा गई, जिसके परिणाम स्वरूप उसके तीन चार डब्बे भी पटरी से उतर गए। यह हादसा बीती शाम लगभग सात बजे हुआ। दोनों ट्रेनों के कम से कम बारह डिब्बे पटरी से उतर गए और ये टकराव इतना भीषण हुआ कि कम से कम चार डिब्बे रेलवे लाइन के काफी दूर जा गिरे। ओडिशा के मुख्य सचिव ने बताया कि अब तक 233 लोगों की मृत्यु हो चुकी है। वहीं 900 से भी ज्यादा लोग इस दुर्घटना में घायल हैं। घायलों को सोरो सीएचसी, गोपालपुर सीएचसी और खाटापाड़ा पीएचसी में भेजा गया है। सुपरफास्ट ट्रेन के पलटे हुए डिब्बों के अंदर और भी कई लोगों के फंसे होने की आशंका जताई जा रही है। हादसे के बाद सरकार ने हेल्पलाइन नंबर छः सात आठ दो दो छः दो दो आठ छः जारी किया है। लोग इस नंबर पर फोन कर जानकारी ले सकते हैं। बचाव अभियान अभी भी चल रहा है और घायलों को बालासोर अस्पताल में स्थानांतरित किया जा रहा है। बता दें कि ये ट्रेन पश्चिम बंगाल के शालीमार स्टेशन से निकलती है और चेन्नई के Puratchi Thalaivar doctor M G Ramachandran central railway station तक जाती है। ट्रेन ने दोपहर साढ़े तीन बजे अपनी यात्रा शुरू की और बालासोर स्टेशन पर शाम साढ़े छह बजे पहुंची, जबकि इसे कल शाम चार पचास बजे चेन्नई पहुंचना था। इस पूरी घटना पर पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री समेत कई प्रदेशों के मुख्यमंत्रियों ने दुख प्रकट किया है। देश और दुनिया की बाकी तमाम खबरों के लिए देखते रहिए, पढ़ते रहिए लल्लूराम डॉट कॉम। शुक्रिया।